दोस्तों, इस वीडियो में हम makemytrip एप्लीकेशन की मदद से एकदम सस्ती से सस्ती फ़्लाइट टिकट बुक करना सीखने वाले हैं। पहली बार अगर आप makemytrip एप्लीकेशन से फ़्लाइट टिकट बुक करते हैं तो आपको 30% तक इसमें डिस्काउंट फ़्लाइट टिकट्स में मिल सकता है। तो इसे इंस्टॉल करने के लिए आपको प्ले स्टोर पे जाना है और सर्च बॉक्स में टाइप करना है makemytrip. तो ये एप्लीकेशन आपकी खुल जाएगी। इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल आपने कर लेना है। मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल किया हुआ है तो मैं इसे अभी ओपन कर लूँगा। ओपन होने के बाद कुछ इस टाइप का इंटरफेस इसमें दिखाई पड़ता है। ऊपर की तरफ ही आपने यहाँ पे फ़्लाइट टिकट बुक करनी है तो फ़्लाइट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे तीन ऑप्शन दिखाई पड़ रहे हैं, वन वे, राउंड ट्रिप और मल्टी सिटी। वन वे का मतलब आप एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं, राउंड ट्रिप का मतलब एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं और वापसी की भी टिकट करा रहे हैं, और मल्टी सिटी का मतलब आप एक जगह से दूसरी जगह और दूसरी जगह से कहीं और जगह मतलब तीसरी जगह आप जा रहे हैं। लेकिन यहाँ पे हम अभी वन वे सेलेक्ट कर रहे हैं। और यहाँ पे सबसे पहले आपने फ्रॉम में वो जगह अपनी डाल लेनी है जहाँ से आपको यात्रा करनी है। जैसे अगर मुझे दिल्ली से मुंबई जाना है तो यहाँ पे मैं दिल्ली टाइप कर दूंगा। तो यहाँ पे मेरे सामने आप देख सकते हैं इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट दिल्ली आ चुका है। और टू में आपने वो जगह डाल लेनी है जहाँ तक आपने यात्रा करनी है। जैसे मुझे मुंबई तक यात्रा करनी है तो मैं यहाँ पे मुंबई डाल लूँगा। तो यहाँ पे मेरे सामने छत्रपति शिवाजी इंटरनेशनल एयरपोर्ट आ चुका है, इस पर मैं क्लिक कर लूंगा। डिपार्चर डेट में आपने अपनी डेट सेलेक्ट कर लेनी है कि आपने कब यात्रा करनी है। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे की तरफ स्क्रॉल जैसे मैं कर रहा हूँ तो यहाँ पे मंथ भी चेंज हो रहा है। जैसे सितंबर सात की मुझे टिकट करानी है तो यहाँ पे मैं सात सितंबर सेलेक्ट कर लूँगा। एक चीज़ आप और नोट कर सकते हैं, जितनी भी ये डेट है इनके नीचे प्राइस भी लिखा हुआ है। इसका मतलब ये है कि उस दिन का ये सबसे सस्ता प्राइस है। जैसे सात सितंबर का चार हज़ार चार सौ रुपया सबसे सस्ता flight है। तो यहाँ पे मैं अपनी डेट इसमें सेलेक्ट करके डन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दूंगा। इसके बाद ट्रेवलर एंड क्लास में आपने क्लिक कर देना है और यहाँ पे जितने बंदों की टिकट करानी है तो यहाँ पे प्लस वाले आइकन से आपने क्लिक कर देना है। लेकिन एक बंदे की टिकट मुझे करानी है, यहाँ पे आप चिल्ड्रन भी ऐड कर सकते हैं, इन्फेंट भी इसमें ऐड आप कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं इकोनॉमी कौन सी क्लास में आप इसमें ट्रैवल करना चाहते हैं। इकोनॉमी, बिजनेस क्लास, अलग अलग क्लास दिए हुए हैं। यहाँ पे हम इकोनॉमी वाला सेलेक्ट करेंगे तो इसके बाद डन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। और यहाँ पे स्पेशल फेयर्स में आप देख सकते हैं student, armed forces, senior citizen और डबल सीट, इनमें से आप अगर कुछ भी हैं तो आप इसमें सेलेक्ट कर सकते हैं। इसमें थोड़ा सा और डिस्काउंट आपको मिल सकता है, लेकिन हम इसमें से कुछ भी नहीं है तो हम इसे कोई भी सेलेक्ट नहीं कर रहे हैं। इसके बाद आपको सर्च flight वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पे अभी न्यू दिल्ली से मुंबई की ओर जाने वाली सात सितंबर की सभी फ्लाइटों की लिस्ट आ चुकी है। आप इसे सॉर्ट भी कर सकते हैं। सॉर्ट एंड फिल्टर वाले ऑप्शन पे अगर आप क्लिक करते हैं, यहाँ पे सॉर्ट बाय प्राइस के हिसाब से अगर आप इसे सॉर्ट करना चाहते हैं चीपेस्ट flight की वजह से, तो यहाँ पे प्राइस चीपेस्ट flight वाला ऑप्शन आप इसमें सेलेक्ट कर सकते हैं। इससे क्या होगा, जो सबसे सस्ती flight होगी वो आपकी सबसे पहले आ जाएगी। जैसे हमने ये सेलेक्ट कर लिया है तो सबसे ऊपर आपकी सबसे सस्ती flight दिखा रहा है, नीचे की तरफ आपकी महंगी महंगी फ्लाइटें दिखाई देने लगेंगी। यहाँ पे आप इसे डिपार्चर टाइम के हिसाब से भी सॉर्ट कर सकते हैं कि सबसे पहले जाने वाली flight मुझे सबसे पहले दिखाई दे और उसके बाद जाने वाली मुझे flight है उसके बाद दिखाई दे। लेकिन अभी हम यहाँ पे प्राइस के हिसाब से इसे सॉर्ट कर रहे हैं। तो सबसे पहली flight हमारी यहाँ पे आ चुकी है indigo की flight, जो कि 4400 की हमें पड़ रही है और न्यू दिल्ली से तेईस बजकर चालीस मिनट में, मतलब रात को ग्यारह चालीस में चल रही है और पाँच बजकर चालीस मिनट में ये पहुंच रही है। यहाँ पे एक स्टॉप भी इसमें है, ये नॉन स्टॉप flight नहीं है। इस पे अगर आप क्लिक करते हैं तो इसके बाद यहाँ पे आपको थोड़ा सा नीचे पे बुक ना वाला ऑप्शन दिखाई पड़ता है, तो इस पे आपने क्लिक कर लेना है। एक बार रिव्यू आपने कर लेना है। यहाँ पे एक घंटा पैंतीस मिनट, यहाँ पे ये पहले दिल्ली से अहमदाबाद की ओर चलेगी। यहाँ पे एक बज के पंद्रह मिनट में रात को ये पहुँचने वाली है अहमदाबाद। उसके बाद अहमदाबाद में हॉल्ट होगा, वहाँ से ये रात को चार बज के बीस मिनट में चलने वाली है और पाँच बजकर चालीस मिनट पे ये मुंबई पहुँचने वाली है। आप यहाँ पे डेट भी नोट कर सकते हैं। यहाँ पे आठ सितंबर को ये सुबह पाँच बजकर चालीस मिनट पे मुंबई पहुंचेगी। यहाँ पे आप अपनी flight को इस तरह से रिव्यू भी कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपने सेवर वाला प्लान सेलेक्ट करके कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पे अगले पेज में यहाँ पे आप कैंसिलेशन इसकी रिफंड पॉलिसी भी पढ़ सकते हैं कि कब से कब आप अगर कैंसिल कराते हैं तो कितना चार्ज आपको लगने वाला है। और यहाँ पे इसके नीचे जीरो कैंसिलेशन पॉलिसी भी दी हुई है। अगर अभी आप एक हज़ार पाँच सौ उनपचास रुपया पे करते हैं तो चौबीस घंटे पहले तक अगर आप अपनी flight को कैंसिल कराते हैं तो आपको पूरा रिफंड मिलने वाला है, लेकिन अभी आपको एक हज़ार पाँच सौ उनपचास रुपया देना पड़ेगा। यहाँ पे लेना चाहते हैं तो टिक कर सकते हैं, अदरवाइज इसे ब्लैंक छोड़ना है। नीचे की तरफ स्क्रॉल करने पर कुछ गाइडलाइंस आपको बैगेज की दी हुई हैं, आप चाहें तो इसे पढ़ सकते हैं। और यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं ऑफर्स एंड प्रोमो कोड में अलग-अलग इसमें ऑफर दिए हुए हैं। यहाँ पे व्यू मोर वाले ऑप्शन पे अगर आप क्लिक करते हैं तो अलग-अलग प्रोमो कोड इसमें अभी आ चुके हैं। आप इन्हें कोई भी अच्छा सा प्रोमो कोड रीड करके इसे अप्लाई कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा खासा इसमें आपको डिस्काउंट मिल सकता है। जैसे पहले प्रोमो कोड में हमें एक सौ चालीस रुपया डिस्काउंट मिल रहा है और यहाँ पे दूसरे प्रोमो कोड में चार सौ चालीस रुपया डिस्काउंट मिल रहा है, लेकिन आपके पास यस बैंक का क्रेडिट कार्ड होना चाहिए। इसी तरह से पाँच सौ अट्ठाईस रुपया भी इसमें डिस्काउंट मिल रहा है, लेकिन आपके पास इंडियन बैंक का मास्टर कार्ड डेबिट कार्ड होना चाहिए। तो यहाँ पे अभी हम पहला वाला प्रोमो कोड इसमें सेलेक्ट कर रहे हैं, आप अपने अकॉर्डिंग कुछ भी प्रोमो कोड इसमें सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद सिक्योर टिप वाला ऑप्शन इसमें दिया हुआ है कि आप अपना इसमें ट्रैवल इंश्योरेंस करवाना चाहते हैं, इसके लिए आपको एक सौ निन्यानबे रुपया देना पड़ेगा। लेना चाहते हैं तो यस, अदरवाइज नो इसे कर सकते हैं। इसके बाद थोड़ा सा नीचे की तरफ अगर आप स्क्रॉल करते हैं, इसके बाद ट्रेवलर डिटेल में आपने ऐड न्यू एडल्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है, मेल फीमेल जेंडर डाल लेना है, नाम डाल लेना है और कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। अभी एक आपका एडल्ट इसमें ऐड हो चुका है, अभी आपका नाम ऐड हो चुका है। इसके बाद नीचे की तरफ स्क्रॉल करने पर यहाँ पे आपको अपनी ईमेल आईडी डाल लेनी है। ईमेल आईडी इसमें आपको पक्का डालनी है और सही सही डालनी है, क्योंकि इसी ईमेल आईडी पे आपकी टिकट को भेजा जाएगा। ईमेल आईडी डालने के बाद, मोबाइल नंबर डालने के बाद यहाँ पे आपने कंफर्म कर लेना है। अभी आपकी ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर यहाँ पे जुड़ चुका है। इसके बाद यहाँ पे आपने अपना स्टेट और पिन कोड डाल लेना है। एडिट वाले ऑप्शन पे अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपने अपना पिन कोड डाल लेना है और स्टेट इस तरह से आपने डाल लेना है। इसके बाद आपने कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पे एक जगह हमारा छूट चुका है, यहाँ पे आपने टिक कर देना है और कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे एक बार अपने नाम की डिटेल रिव्यू कर लेनी है और कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। नेक्स्ट पेज आता है सीट सिलेक्शन का। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस कलर की जितनी भी सीटें हैं ये फ्री हैं। इस कलर की सीटों के लिए आपको इतना चार्ज और इस कलर की सीटों के लिए इतना चार्ज आपको देना है। यदि आप सीट सेलेक्ट करना चाहते हैं तो सीट सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको चार्ज देना पड़ेगा। फ्री सीट भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं, अदरवाइज इसे ऐसे ही आपने छोड़ देना है। इसके बगल में मील वाला ऑप्शन भी दिया हुआ है, आप भोजन भी इसमें ऐड कर सकते हैं। इसका प्राइस भी यहाँ पे सामने दिया हुआ है। एडवांस में भी आप देख सकते हैं, आपको यहाँ पे एयरपोर्ट पिकअप टैक्सी के लिए बोल रहा है। लेना चाहते हैं तो यहाँ पे आप पढ़ के इसे टिक कर सकते हैं, अदरवाइज इसे आपने ऐसे ही छोड़ देना है। नीचे की तरफ स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद पेमेंट वाला पेज यहाँ पे खुल चुका है। अलग-अलग यहाँ पे पेमेंट ऑप्शन दिए हुए हैं। यहाँ पे आप यूपीआई भी इसमें सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे यूपीआई वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आप कोई भी यूपीआई इसमें चूज कर सकते हैं। जैसे मैंने फ़ोन पे चूज किया तो यहाँ पे आप फ़ोन पे सेलेक्ट करके सीधे फ़ोन पे में रिडायरेक्ट यहाँ से हो जाएंगे। और फ़ोन पे एप्लीकेशन में रिडायरेक्ट होने के बाद आपको यहाँ पे अपना पेमेंट सक्सेसफुली कर देना है यूपीआई पिन डाल के। तो पेमेंट पूरी होने के बाद आपका जो बुक हुआ टिकट है आपकी ईमेल एड्रेस पे भेज दिया जाएगा। ध्यान रहे आपको अपना ईमेल एड्रेस सही सही डालना है, इसी पे आपका बुक हुआ टिकट भेजा जाएगा। उसी टिकट को आपने एयरपोर्ट पे दिखाना है। यहाँ पे अभी हम कोई भी बुकिंग नहीं कर रहे हैं, जस्ट ये आपको दिखाने के लिए था। तो दोस्तों इस तरह से आप make my trip application की मदद से सस्ती से सस्ती flight बिल्कुल आसान तरीके से कर सकते हैं। धन्यवाद।